हलो फेंड्स वेल्कम टी योर चैनल डूर दोस्तों आप सबका स्वागत है अपने चैनल डूर में और आप जो हम लोग चैप्टर की बात कर रहे हैं वह है आपका एडवर्स ड्रग एफेक्ट और यह बहुत ही इंपोर्टेंट चैप्टर है जैसा कि मैं पहले बता चुका जो आपके first 10 chapters है इसमें से maximum question आएंगे तो इसको आपको conceptual way में करना है और थोड़ा सा depth में जाना है समझना है चीजों को उसकी examples है वो आपको रटने है बागी जितने भी chapter है उसमें आपको कुछ नहीं करना है simply आपको जो वहाँ पर classification है उन ड्रग के classification आपको पता होना चाह दोस्तों मैं बतातूं कि अगर मैं इनके लिए time निकालूंगा तो आपका main part है वो रह जाएगा तो आप simply क्या करो कि यह जो ऐसे subject है जिसमें से बहुत ही कम question आते हैं या हो सकता है कि अगर आप उन question को नहीं भी करोगे तो भी खास effect नहीं पढ़ने वाला है तो वह आप अ इसना जो important topic है फार्मकोलोजी का adverse drug effect उसको हम लोग देख लेते हैं और उसको पहले मैं ये भी बता दूँ कि इसमें से 2 से 3 question आपको आराम से वहाँ पे दिख जाएंगे इसलिए आप जो भी मैं बताओं उसके example और आप बिलकुल अपने copy में note कर लेना और उसको बिलकुल इसकी skip मत करना तो दोस्तों आपका chapter सुरू होता है कि adverse drug effect तो adverse drug effect का सबसे पहले चीज़ important ये है कि adverse drug reaction और adverse drug effect sorry adverse drug event इनमें आपको अंतर पता होना चाहिए तो इनके अंतर का दोस्तों ये है कि adverse drug reaction क्या है कि इसमें treatment से आप इस चीज को सही कर सकते हो लेकिन event क्या है एक series है प उसमें treatment से कुछ लेना देना नहीं होता है तो ठीक है आपके लिए जो आपके definition दी हुई है बुक में वो भी बता देता हूँ Any noxious change which is suspected to be due to a drug occurs at dose normally used in man, requires treatment or decrease in dose or indicates caution in the future use of the same drug Means कोई भी ऐसा change जो आता है जो normal dose जब किसी हम patient को देते हैं हम normal dose ही दे रहे हैं लेकिन फिर भी वहाँ पे आपका कोई change आ जा रहा है जो कि unwanted change है मतलब हम उसको नहीं चाहते हैं लेकिन ऐसा कुछ वहाँ पे change आ जा रहा है जिसको हम treatment के द्वारा जिसमें हम dose को कम करके या जो caution है उसको हम ले तो क्या है कि वो सही होने के chances रहते हैं तो उसको हम लोग कहते हैं adverse drug reaction बागे जो आपका adverse drug event होता है वो होता है any untoward medical occurrence तो इसका the important term है वो है medical occurrence that may present during treatment with a medicine but which does not necessarily have a casual relationship with the treatment जिसका कोई भी relationship नहीं है treatment से ठीक है तो यह चीज़ important है आपको अगर definition पूछी जाएगी वैसे तो आने के बहुत कम chances है अगर पूछी जाएगी तो वहाँ पे casual relationship treatment के साथ नहीं है यह चीज़ों जरूर मेंशन करेंगे तो आपको क्या टिक करना है कि यह adverse drug event है कि दोस्तों actually कोई भी drug हम जब देते हैं तो उसके पीछे आपने कोई भी drug आप पढ़े होगे तो वहाँ पर उसके side effect वगएरा जरूर दी होते हैं जिसे business वगएरा जो हम अपने subjective paper में कुछ भी लिखाते हैं तो reality क्या होती है दोस्तों कि कोई भी drug अगर कहीं पर beneficial है तो वह कहीं न कहीं वहानिकारत दी है तो हमें बस यह चीज़ देखना होता है कि हमारा जो profit है वह ज्यादा है कि नहीं है means जो unwanted चीज़े हैं वो मतलब कि कम है उस अपेच्छा में जहां पे हमें ज्यादा फाइदा मिलना है मानलो कोई drug है जिससे हम cancer सही कर सकते हैं लेकिन उसकी वज़े से हमें बुखार आ जाता है या सर्दी हो जाती है या legyness आता है या allergy हो जाती है तो हम फिर उस drug को use करेंग अगरा जो होते है ठीक है तो उसमें दोस्तों आपका type A होता है type B होता है तो आप से भी पुछा सकता है कि predictable मतलब type A है type B है ठीक तो आपको इसके लिए भी तैयार रहना पड़ेगा predictable को हम type A reaction भी कहते हैं augmented reaction भी कहते हैं या mechanism based reactions भी कहते हैं फिर जो आपका unpredictable होता है उसको हम type B कहते हैं या बिजैरे reactions भी कहते हैं अब जो predictable है वो नाम से आपको बता रहा है कि यह common होते हैं dose related होते हैं और इनको हम prevent कर सकते हैं और इनको हम सही कर सकते हैं तो यह हुए आपका predictable कि हमें पहले से पता है कि इस dose में यह चीज होती है, ज्यादा dose लेने से यहाँ पर adverse दिखाएगा, तो हम उसमें कम dose करके उसको सही कर सकते हैं, लेकिन unpredictable क्या है, कि हमने नहीं देखा, लेकिन वहाँ पर reaction आ जा रहा है, ठीक है, तो वह हुआ आपका type B या बिजैरे reaction जिसको हम सही नहीं कर सकते हैं, फिर दोस्तों आपका आपका caller severity of drug reactions, तो इसमें मनलब की जो drug reactions होते है, वो किस stage के होते है, जैसे आपका minor होता है, moderate होता है, severe होता को little होता है, तो minor आपको पता है कि बहुत कम होगा, उसमें जो casualty होने के chances है, बहुत कम तो minor हुआ, फिर आपका severe है, severe ह कि hospitalization हो गया वो patient लेकिन बहुत दिनों के लिए और lethal means उसकी death हो जाती है यह आपको पता है important क्या है अगर आप से examiner वहाँ पे पूछेगा तो वो पूछेगा कि moderate क्या है means moderate definition होती है कि कम से कम जो patient है उसको hospitalized किया जाता है by at least one day मतलब एक दिन के लिए उसको hospitalized किया ही जाता है उस situation को हम कहेंगे moderate drug reaction तो इसलिए यहाँ पर important है आपका moderate फिर फार्मको विजलेस तो दोस्तों यह जितना भी adverse drug reaction होता है तो इसकी निगरानी के लिए means इनका जो detection है assessment है और इनको जानने के लिए फिर इनका जो prevention करना है इसके ल फार्मको विजलेस और यह बहुत important है यह examination में आने के बहुत जादा chances है तो इसको आप word right लिजिये यह फार्मको विजलेस हुआ तीक है अब फार्मको विजलेस हर country में अपना एक फार्मको विजलेस है जैसे इंडिया में यह फार्मको विजलेस जो देखती है कि किसी drug से adverse रियक्शन या एफक्ट तो नहीं आ रहा तो वह है एम्स हमारा जो एम्स अंस्थान है वह देखता है इस चीज को इसी तरह हर कंट्री में एक इंस्टीट होता है जो इस चीजों को देखता है तो उनकी जो जितने भी कंट्री है उनकी एक कॉलोबरेशन मींस उनको कौन निग निगरानी करता है उपसला मॉनिटरिंग सेंटर जो की स्वेडन में लोकेटेड है तो यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है यह आता भी है और फिर से आ जाएगा क्योंकि है ऐसी चीजे ऐसा पॉइंट है कि जितने भी फार्मको विजलेंग सेंटर हैं डिफेंट डिफेंट इसको बिलकुल भी रतना नहीं है तो इसको बिल्कुल भी रतना नहीं है आपको रटना काह हैँ वो आपको मैं बता दूँगा side effect जैसे आपको पता है आप इतना जादा पढ़ते हैं हर एक ड्रग का side effect है तो आपको इसको कैसे पढ़ना है आपसे जो question पूछा जाएगा वहाँ पर आएगा कि atropin is used in pre-anesthetic medication for its anti-secretory action the same action produces dryness of mouth as a side effect as a dryness of mouth ठीक है तो ये क्या चीज़ है side effect है secondary effect है toxic effect है या idiosyncrasy है ठीक है तो आपको वहाँ पर देना पढ़े गा ये इस drug का side effect है या ये भी आपसे पूछा जा सकता है कि atropin drug जब pre-anesthetic medication के लिए दी जाती है ठीक है for its anti-secretory action के लिए तो वहाँ पर कौन सा side effect देखने को मिलता है जिसमें वह एक option में रख देंगे produces dryness of mouth तो आपको tick करना है dryness of mouth इसी तरह secondary effect जो होता है वह actually क्या होता है कि जो आपका primary drug का जो action है मतलब जो जिस चीज के लिए आप drug ले रहे हो उसका एक indirect result भी आ जा रहा है ठीक है उसको हम कहते है secondary effect जैसे जब हम tetracycline लेते हैं bacterial flora की जो growth हो रही है उसको रोकने के लिए तो देखा गया कि वहाँ पे super infections के लिए दरवाजे खुल जाते हैं मतलब वहाँ पे infections होने के और ज्यादा chances बढ़ जाते हैं bacterial flora तो कम होता है suppressed होता है लेकिन super infections के लिए दरवाजे खुल जाते हैं तो यह क्या हुआ यह इसका indirect आपका result है ठीक है इसी तरह जब corticoistroid को हम लेते हैं we can host defense mechanism so that the latent tuberculosis is activated तो वह क्या करता है कि जो host है जिस पे हम corticoistroid दे रहे हैं उसका defense mechanism बहुत कमजोर पढ़ जाता है जिसकी वज़े से tuberculosis activate हो जाता है ठीक है तो यह सब क्या है कि indirect result है यह हुए आपके secondary effect फिर आपके toxic effect आपको पता ही है कि जब भी हम overdose लेते हैं यह किसी भी drug को बहुत लंबे समय तक लेते हैं या inipramine overdose causes cardiac arrhythmia या stryptomycin causes vestibular damage of prolonged use तो यह क्या चीज है यह आपका किस category के अंडर आता है side effect में आता है, second effect में आता है, toxic effect में आता है, idiosyncrasy में आता है यह किसी और भी जो category है जो इतनी धरता है category तो उसमें आता है तो आपको simply बोलना है कि यह जो है यह आपके toxic effect में आते हैं तो आपको यह पता होना चाहिए यह example है बहुत important है यही book में दिये हैं और यही आने वाले है इसके सिवा आपको नहीं जाना है KDTE आपकी एक तरह से reference book है और इससे ही सादा कुछ आना रहता है तो यह example आप रट लीजे यह आपके toxic effect है इसी तरह poisoning में आपको चाहर आप्शन दिये जा सकते हैं जिसमें आपको कहा जाएगा कि Resistation and Maintenance of Vital Function में इसमान लीजे कोई बहुत ही बुरी condition में है जिसने poison ले लिया है ठीक है तो हमें सबसे पहले क्या करना पड़ेगा कि जो इसकी जैसी में अगर इसको breath नहीं आ रही तो mouth to mouth इसको breath दे रहे है ठीक है ताकि इसको vital organs है वह वहां पर function करते रहे यह ना हो कि वह को लैप्स कर जाया और patient वहां पर death हो जाया इसी के साथ अगर मानली जहां carbon monoxide है तो हमें उसको एक अच्छे environment में ले जाना पड़ेगा जहां पर उसको oxygen मिल सके फिर prevention of absorption of ingested poison charcoal मानलो उसने poison ले लिया है तो हम सबसे पहले उसे charcoal हमें पता है कि antidote होता है poisoning के लिए तो हमें व इसको diuresis कराना पड़ेगा means urine excretion कराना पड़ेगा ताकि जो भी poisonous substance है वो urine की थ्रूप निकल जाया जिसके लिए हम furosemide और manutol जैसी drug दे सकते हैं तो वह आप से पूछ सकता है कि वहां पे आपको चार option दे सकता है चार यह इसमें से जो भी option दे तीन option दे दे फिर इसके एक चौथा option दे देगा कि इसमें से all of the above are true तो जैसे मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि तुक्का माल में की जो विदी है उसका जो वीडियो था कि अगर all कहीं आ रहा है तो आपको वहां पे सतर खो जाना है कि all बहुत जादा chances होते है 90% chances होते हैं कि all of the above सही रहता है इ फिर आता है आपका intolerance intolerance क्या होता है it is the appearance of characteristic toxic effect of a drug in an individual at therapeutic dose means कोई भी आदमी है जो एक therapeutic dose है ठीक है जिस पे आपका means जहां पे जैसे कोई भी dose है उसका therapeutic level होता है वहीं पे वो असर दिखाना शुरू करती है तो उस डोज में भी उसको एक toxic effect दिखाई दे रहा है तो यह क्या यह intolerance हुआ उस patient के लिए इस level के ऊपर जाना intolerance हो गया फिर आता है आपका idiosyncrasy जो की बहुत बार आया है idiosyncrasy से एक word जुड़ा है genetically यह आपको दिखाई देगा तो आपको तिक करना है idiosyncrasy means patient या किसी व्यक्ति की जो genetic है जो उसकी वज़े से जो आपके adverse drug reaction अगर आते ह उसको हम लोग पढ़ाई करते हैं idiosyncrasy में ज़रूरी नहीं है कि कोई drug ही हर बार effect करें कभी कभी होता है कि जो patient है उसका ऐसा genetic होता है कि जिसकी वज़े से वहाँ पे reaction उभरते हैं जैसे बार्बिट्रेट्स causes excitement and mental confusion in some individuals तो कुछ individuals को जब आप बार्बिट्रेट्स drug देते हो तो उन में excitement या mental confusion दिखाई देता है तो ये some individuals को होता है जिनके genetic में कुछ problem होती है या problem ना कहें तो मतलब वो इन drug से कुछ अबजीज सी हरकते करने लगते हैं फिर क्लिनीन, क्लिनीदीन है वो देने पे cramps, diarrhea, purpura, asthma और vesicular collapse भी कुछ patients में देखे गए हैं फिर chloramphenicol produces non-dose related serious aplastic anemia in rare individuals तो कुछ individuals में chloramphenicol जब हम दिये तो हमें aplastic anemia के भी लक्षड दिखाई दिये तो बहुत ही rare individuals में दिखाई दिये ऐसे आप दोगे जो एक average आपके patients group है तो उन में नहीं दिखाई देंगे लेकिन कुछ में दिखाई दिखाई दिये तो ये सब क्या है ये सब क् drug allergy, allergic reaction occur in a small proportion of the population exposed to the drug, means drug allergy आप समझे के होंगे किसे आपको drug से allergy होती है ये भी कई type की होती है जिसमें mechanism type of allergic reaction हम पढ़ेंगे की कैसे होता है तो आप उसमें पढ़ोगे humoral और cell-mediated जिसमें तो question पहले भी GPAT में आ चुके हैं, तो humoral में आपको important word याद करना है कि masked cells, जैसे ही word humoral दिखाई देगा, आप टिक करोगे humoral वनना आप वहाँ पर cell-mediated उसको कर दोगे, ठीक है, humoral को हम type 1 भी कहते हैं, enaphylactic reactions भी कहते हैं और immediate hypersensitivity भी कहते हैं, अब जैसे ये क्या करते हैं कि सबसे पहले कोई भी चीज बाहर से आती है, तो हमारी body इस पे antibodies बनाती है और आ करें के आपके पांस तरीके के आपके ये antibodies होती है, जिसमें से IgE जो है, ठीक है, वो क्या करती है, सबसे पहले mast cells पे जाके fix हो जाती है और अपना असर दिखाना शुरू करती है, तो आप से एक्जामिशन ने पूछा जाएगा, वो mast cells का जरूर जिकर करेंगे, जो कि आपक काम करेंगे, आपका फिर आपका यहाँ पे cytolysis होगा, मिस वहाँ पे cell break करेंगे और वो अपना असर दिखाना शुरू करेंगे, ठीक है, जिसमें आपका thrombocytopenia आता है, agranulocytosis आता है, aplastic anemia आता है, hemolysis आता है और organ damage आता है, यह हैं आपके cytolytic reaction में, फिर आता है आपका ret inflammatory condition है, यह आता है, जैसे वहाँ पे rashes, serum sickness, polyarthritis, nodosa, stevens johnson syndrome, यह है आपका retarded arthritis reactions में, फिर आता है आपका cell mediated, तो दोस्तों, cell mediated में जैसे अभी आपने देता पीछे antibodies थी, IgE की हम बात कर रहे थे, antibody की, यहाँ पे आपका वो नहीं दिखाए देगा, cell यहाँ पे T lymphocyte, cells यहाँ आपका असर करना सुरू करते हैं, जिसकी वज़ाँ से reaction वगहरा होते हैं, तो T lymphocyte, अगर जीकर आ रहा है, तो यह आपका cell mediated है, और अगर आपका antibody जीकर आ रहा है, तो आपका hemoral है, फिर आता है आपका photosensitivity, तो photosensitivity, photo toxic होती है दोस्तों, और photo allergic होती है, photo toxic होती है, जिसम में आएगा, तो आपको mention करना होगा, कि 290 से 320 NN और ultra wallet B, यह photo toxic करते हैं, जो कि sun burn type effect वहाँ पे show करते हैं, और जो photo allergic होता है, वो allergy ही produce करता है, toxic नहीं होता है, आपका इसमें longer wavelength, जो होती है, वो cause करते हैं, जो कि 320 से 400 nanometer की जो होती है, वही wavelength वहाँ पे आपको allergy condition पैदा करती फिर आता है आपका drug dependence, तो drug dependence दो तो psychological होता है, और आपका physical dependence होता है, तो psychological वो होता है, जिसमें जो patient है, वो जब तक drug नहीं देखेगा, तो उसको बहुत अजीब सा behavior होता रहता है, जिसमें आपके कुछ drug ऐसे हैं, जो कि strong होते हैं, बहुत जादा मतलब कि अंदर से उसको ख और आपके strong reinforces में आते हैं, और जो आपका benjo diapines हैं, वो आपके weak reinforces में आते हैं, physical dependence दोस्तों वो होता है, जिसमें अगर हम उस drug को ना ले, तो हमारा जो nervous system है, वो सही way में काम करेगा ही नहीं, nervous system नहीं सही way में काम करेगा, तो फिर वो बंदा किसी काम का ही नहीं रहेगा, आपको पता है कि हमारे body में सबसे महत पूर अगर अंग कोई कहा जाए, जिससे हम सब को सोचते हो अगर है, तो हुआ है nervous system, तो यहाँ पर साफ लिखा हुआ है, कि withdrawal abstinence syndrome, इसमें होता है, साथ में discontinuation of the drug result, इस से उसको बहुत ही मतलब की दिक्कत होती है, और it is also called neuro adaptation, मतलब यह nervous system में पूरी तरह से drug चड़ चुकी होती है, और आपका nervous system बिलकुल भी normally function नहीं करेगा, जब तक drug वहाँ पर present ना हो, फिर आता है आपका drug abuse, कोई भी drug जितनी मातरा में उसको लेना है, उससे ज़्यादा आप उसको लेते हो, उसका सेवन करते हो, या आप उसको जिस च चीज के लिए तो उसको कहते हैं drug abuse, drug addiction, means किसी drug का addict हो जाना, उसको कहते हैं drug addiction, drug habitation होता है, less intense involvement, withdrawal produced only mild discomfort, जैसा कि drug addiction है, उसी का, छोटा भाई के लिजे कि drug habitation है, जो कि इतना ज़्यादा आपको परिशान नहीं करता है, लेकिन mild discomfort ही वहाँ पर produce करता है, फिर आता है आपका ter teratogenicity, means जो fetal होता है, उसमें भी कई बार वहाँ पर जो drugs होती है, बहुत ही problem, खड़ा कर देती है, ठीक है, जैसे president mother है, उनमें जब हम कुछ drugs लेते हैं, या उनका ज्यादा सेवन कर लेते हैं, तो वहाँ पर teratogenicity, means death of the fetus होने के बहुत ज्यादा chances रहते हैं, तो वह हुआ आपका teratogenicity, और ऐसा ही disaster देखा गया तो, जो कि कई बार GPAT में पूछा जा चुका है, तो है thalidomide disaster, जो कि 1958 से 61 पहुआ था, जिसमें हजारों बच्चों में एक seal-like limbs आना शुरू हो गई थी, फोको-मीलिया, जिस condition को हम लोग कहते हैं, इसमें thalidomide, जो drug है, उसका सेवन करने से बाद में पता चला, कि इसमें फोको-मीलिया सा असर आ रहा है, और हजारों बच्चों में seal-like, मतलब जो इनके limbs थे, वो बहुत ही लंबे-लंबे हो गया, जैसे seals में आप देखते होंगे इसको ध्यान रखेगा, फिर drugs can affect the fetus at three stages, तो जो drug होती है, फीटस को तीन स्टेज में एफेट कर सकती है, एक तो fertilization implantation, जो की 17 दिन के अंदर का फीटस होता है, उस पे करती है, फिर आपका organogenesis, जो की 18-55 दिन में होता है, of gestation, most vulnerable period होता है, मतलब सबसे ज़्यादा इसमें ज 11-15 दिन के gestation के period होता है, फिर ग्रोथ और डेवलप्मेंट फेज होता है, जिसमें 56 days onwards होता है, उसमें आपका effect आ सकता है, fetal abnormalities के, तो तीन स्टेज में कोई भी drug effect कर सकती है, fetus को, फिर द्रग इंड्यूस डिजीज को हम लोग इयाट्रोजेनिक भी कहते है, फिजिसियान तो यह जो ड्रग है, इसका जो असर है, वो बाद में भी रहता है, तो इसमें जो इंपॉर्टन चीज है, वो है, याट्रोजेनिक, तो ड्रग इंड्यूस डिजीज को हम लोग याट्रोजेनिक भी कहते हैं, जैसा कि अप्टिक अलसर हो जाता है, सेलिसलेट्स और कॉल्ट पार्किंसन्स डिजीज हो जाती है, फिनोथायजेन से, हेटाइटिस हो जाता है, आईसोनियाजेट ड्रग से, तो दोस्तों यह है, यह आपका ड्रग इंड्यूस डिजीज में आता है, तो आप से सिंपल यह एक्जाम्पल वहाँ पूछे जाएंगे, और पूछा जाएग तो इसको आपको करना है, इसको आप थोड़ा अच्छे से पढ़ लीजेगा, क्योंकि इसमें से भी एक दो चीजे यहां पर आ सकती है, तो यह है आपका टोटल चैप्टर, इससे एक्स्ट्रा आपको वहाँ पर कुछ नही पढ़ना है, और मैं आगे जो और भी चैप्टर ताकि हमारी फैमिली और ग्रो हो, आपसे में पता चलता है कि किस चीज की दिमान ज्यादा है, या क्या चीज आपको भी समझ में नहीं आ रही है, तो हम वो सारी चीजे अपने आले वाले वीडियो में इसको इंक्लिट करते हैं, तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो तक के लि